हेलो सबको मैं सबका वेलकम करता हूँ हमारी एक बिल्कुल ही नई सीरीज में जिसमें कि हम एक बहुत ही इंपोर्टेंट डॉक्ट्रीन को जो कि डॉक्ट्रीन ऑफ्ट्रिनिटी है उसे देखने जा रहे हैं एक लिस्ट हम इसके इसलामिक नजरीय को देखेंगे और फिर चलते हुए आएंगे कि बाइबिल इसके बारे में क्या कहती है जैसा कि आप देखी रहे हैं कि मैं पहले एक मुसल्मान रह चुका हूँ मैं साओधी अरेबिया से आता हूँ और मैं सचमच अपने मुसल्मान लोगों से महुपत रखता हूँ इस्पेशली तब जब कि आप अरबिक नहीं बोलते हैं या ये आपकी नेटिव टंग नहीं है और मेरी ये उमीद है कि ये जो सिरीज है ये आपके लिए बहुत ही कीमती होने वाली है देखी जब मैं मुसल्मान होके बड़ा हो रहता तो मैं मानता था कि कRISTIONS तीन खुदा हो में मानते हैं बेटा है क्योंकि पाक रूख कुरान की टीचिंग के हिसाब से कोई और नहीं फरिष्टा जिब्राइल है तो मैं यह उम्मीद करता हूं कि हमारे आने वाली इस सीरीज के कुछ एपिसोड में हम नज़र डालने जा रहे हैं ट्रिनिटी के सिधान पर जो कि बाइबिल की बुनियाद बनाते हैं और यह कि क्यूं यह डॉक्टरिन ऐसी डॉक्टरिन है जो की बाइबिल में शुरुआत से ही दी और किसी ने इसे इन्वेंट नहीं किया यह किसी लेखक ने य ये भी कुरान में दिया नहीं है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि मुसल्मान ऐसी किसी डॉक्ट्रीन में नहीं मानते हैं। तो मैं इसे बिल्कुल साफ कर देना चाहता हूँ। तो आईए इसके एक छोटे से सफर पे चलते हैं। ट्रिनिटी का ये जो कॉंसेप्ट है ये एक खुदा की बारे में है। ऐस डॉक्ट्रीन ये एक खुदा ये अपने आपको दिखाता है कलाम के अंदर तीन मुख्तलिफ शक्षियतों के अंदर। अब देखें मैं जानता हूँ कि ये सुनने में थोड़ा पेचीदा लगता है लेकिन ये ऐसा ही होना चाहिए। खुदा कोई आसान चीज नहीं है मेरे समझने के लिए, मेरे इस चोटे से दिमाग के लिए। खुदा इंफानाइट है और वो जलाली है और खुदा पेचीदा है भी तो मैं कौन होता हूँ जो उसे पूरी तरह से समझ सकूँ। तो ये उसने चुना कि वो अपने आपको हम पर इस तरह से जाहिर करें कि एक खुदा चुकि तीन शक्षियतों में है। अब कुरान दरसल इसे बिलकुल अलग ही तरीके से सिखाता है। दरसल कुरान ये कहता है कि क्रिश्चन्स तीन खुदाओं को मानते हैं। मिसाल के तोर पे कुरान का यहाँ पर एक पैसिज दिया जा रहा है चैप्टर 5 और वर्स 73 सुरा अलमाइदा 73 जो की बेसिकली मेज है। यहाँ ये कहा गया है कि ये तो बेहूरमती करते हैं जो कहते हैं कि अल्ला तीन में से एक है ट्रुनिटी के अंदर। लेकिन बात तो ये है कि बाइबल असलियत में ये सिखाती ही नहीं है। बाइबल सिखाती है एक खुदा की अबादत के लिए। और यहीं पर खासकर ये आयत ये बताती है कि इस आयत का लिखवाने वाला खुदा हो ही नहीं सकता। ये खुदा नहीं हो सकता, बाइबल के अंदर अगर खुदा ने अपने आपको एक खुदा तीन फ्रिक्षियतों के अंदर दिखाया है, और अगर सचमुच वो ही कुरान का भी लिखवाने वाला है, तो वो इस तरह की चीज़ को कैसे चूक सकता है, या किसी ऐसी टीचिंग क का दावा कर दें, जो की बाइबल की टीचिंग के बिलकुल ही किलाफ है। तो हम जो मस्री में एमान लाये हैं, हम तीन कि खुदा के अबादत नहीं करते, क्योंकि अगर हम सचमुच तीन कि अबादत करते हैं, तब تو ये प्लेस्ट्वमी है खुदा के खिलाफ, और बुनिय करता हूं कि यह graphic explanation आपको भी बहुत मददगार थाबित होने वाला है हम जो मसी में इमान लाए हुए लोग हैं Bible के हिसाब से हम इन बातों पर इबादत करते हैं हम एक खुदा की इबादत करते हैं इसे monotheism कहते हैं हम ना ही तीन खुदाओं को मानते हैं ना ही दो खुदाओं को या चार खुदाओं को मानते हैं क्योंकि यह होता पॉलिथिजम और यह Bible बिल्कूल भी नहीं सिखाती और इस एक खुदा ने अपने आपको हम पर जाहिर किया है तीन अलग शक्षियतों के अंदर बाप, बेटा और पाक रूह और हम कलाम के हिसाब से ये इमान नहीं करते हैं कि ये खुदा अपने आपको बदलता रहता है अपने मोड को कि एक समय पर वो बाप है, एक समय पर वो बेटा है और एक समय पर पाक रूह है और अगर ये केस होता तो इसे मोडलिजम कहा जाता जो की हेरसी है कुफर और ये स्क्रिप्चर्स बिल्कुल नहीं सिखाते हैं इससे बढ़के ये जो एक खुदा है जिसकी हम इबादत करते हैं जो अपने आपको तीन मुख्तलिफ शक्षियतों में दिखाता है ये तीन शक्षियतें एक साथ एक बराबर हैं एक साथ को इटर्नल हैं और ये खुदा के सारे ही नेचर और क्वालिटी इसको शेयर करते हैं ये Omniscient है, Omnipotent है, Omnipresent है, सब कुछ देखने वाला, सब कुछ कर सकने वाला और हर जगे मौजूद, और ये कलाम की वो बाते हैं जो कि खुदा के अंदर होती हैं, और हम ये भी नहीं मानते हैं कि आपस में इनके ओधों में कोई कमी है, कि खुदा बाप, खुदा बेटा औ थोड़ा आसान किया होगा, जैसा कि scriptures में दिया है, अब मुझे ये भी उमीद है कि ये जो छोटा सा short introduction था इस episode का, जिसमें कि ये chart भी शामिल था, और इसने आपकी मदद की होगी, ये समझने में कि मेरा क्या मतलब है Trinity की doctrine से, और किस चीज़ में Christians का इमान होता है, और अप सफर पे चलेंगे, वो भी पुराने नियम से नए नियम तक, खुदा की इस doctrine को देखने के लिए जिसमें उसने अपना मुकाश्वा दिया है, जिसे कि हम पूरी Bible में ही पाते है, Trinity के इस doctrine को, एक triune God जिसने अपने आपको तीन शक्षियतों में जाहिर किया है, बाप, पेट स्कर्णे चमकती हुई दिखाये देती है, पुराने नियम से नए नियम तक,